नमस्कार मित्रों, हिंदी के प्रतिष्ठित लेखक लेखिकाओं की बेहतरीन और खूबसूरत कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। आज सुनिए दुबई में हिंदी का गौरव बढ़ाने वाली लेखिका डॉक्टर आरती लोकेश की लिखी हुई लेटेस्ट कहानी फ़िबोनाची प्रेम। तो प्रस्तुत है डॉक्टर आरती लोकेश की पुरस्कृत कहानी फ़िबोनाची प्रेम। ये सुनंदा ने दुबई की फ़्लाइट क्यों ली, जबकि उसे मालूम था कि हम अबू धाबी में रहते हैं। इतनी दूर जाना आसान है क्या? अश्विन झल्लाते हुए बोला और कार में उल्टे हाथ की ओर चालक की सीट पर बैठ गया। रंजनी ने स्थित प्रज्ञ भाव से अश्विन को देखा और दाईं ओर का दरवाज़ा खोल बाजू वाली सीट पर बैठ गई। ना अश्विन ने कुछ कहा, ना उसने कुछ सुना ही हो जैसे। कार अबू धाबी के यू.ए.ई. स्पेस सेंटर की पार्किंग से निकलकर तीन मिनट के अंदर शेख जायद महामार्ग पर हवा से बातें करने लगी। यहाँ अश्विन 140 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गाड़ी चलाकर दुबई हवाई अड्डे डेढ़ घंटे में पहुँच सकता था। बोलो भी, अश्विन ने स्टीयरिंग व्हील को कसकर थामे हुए कहा। अश्विन, तुम्हें याद है जब हम तीनों बैंगलोर इसरो में काम करते थे? रंजनी रॉकेट सी उड़कर जैसे बैंगलोर पहुंच गई थी। हाँ, तब तुम मेरी असिस्टेंट थी और सुनंदा मेरी बॉस, कहते हुए हंसा अश्विन। जीवन की गहमा गहमी विस्मृत को औचक समक्ष पटक देती है। रंजनी निर्विकार भाव से आगे बोली, तुम तब सौरमंडल में पृथ्वी की फिबोनाची गति की गणना कर रहे थे। सहमति के लिए उसने अश्विन को देखा। सुनंदा बहुत बहस करती थी फिबोनाची सिद्धांत पर कि ये हमारे ऋषि पिंगलाचार्य का दिया हुआ गणित है, उनके शिष्यों ने अरब दुनिया में पहुंचाया आदि आदि। जबकि सब जानते हैं कि इसका पहली बार प्रकाशन ही इटली के गणितज्ञ ने बारहवीं सदी में किया और पिंगलाचार्य का समय ईसा पूर्व का है, पर वो मानती ही नहीं थी, बहुत अड़ियल थी। प्रदीप्त नेत्र हो गया था अश्विन। तब क्रोध साधन रही स्मृतियाँ अब विनोद साध्य हो गई थीं। कितनी ही जानकारियाँ हमारे ऋषि मुनि हमें दे गए थे सदियों पहले ही, जिन्हें हम ना उपयोग कर पाए ना सुरक्षित ही रख पाए और अपनी उदासीनतावश उन पर अपना वंशाधिकार भी खो बैठे। फिर पश्चिम वाले उन्हीं नियमों को सिद्धांत और प्रमेय बना बनाकर हमें ही लौटा रहे हैं। रंजनी सुस्थिर बोलती रही, तुम क्यों सुनंदा बन रही हो और इन बातों का उसके दुबई लैंड होने से क्या संबंध? अश्विन के स्वर में हल्का तंज भर आया था।
अश्विन, तुम इस बात पर शोध कर रहे थे ना कि अरबों खरबों वर्षों में फिबोनाची गति सिद्धांत के आधार पर धरती सूर्य से बहुत दूर निकल जाएगी और एक समय ऐसा आएगा जब वो सौरमंडल से बाहर निकल जाएगी। रंजनी उसके भावों से निष्प्रह बनी अपनी कहती रही। हाँ यार, अगर निन्यानवे के फेर में इसरो छोड़कर यहाँ ना आया होता तो वो शोध आज पूरा होता, उसकी बड़ी रॉयल्टी जीव रहा होता। अश्विन का पश्चाताप छलका पड़ रहा था। रंजनी आज उसे भावनाओं के रोलर कोस्टर पर ले गई थी। तो समझो वो सुनंदा ने पूरा कर लिया है। एक विमुक्त धारा में बहती रंजनी इस वाक्य के माध्यम से जैसे पुनः मुख्य प्रवाहिनी में आ मिली। क्या? क्या कह रही हो तुम रंजनी? नासा में सुनंदा मेरी इसी थ्योरी पर अनुसंधान कर रही थी और और तुमने मुझे बताया तक नहीं कभी। दो आग्नेय नेत्रों ने अपनी दिशा बदली और सड़क से हटकर रंजनी को अपना गंतव्य बनाया। रंजनी जाने किस अधः पदार्थ की चादर ओढ़े बैठी थी कि कोई आँच उसे छू नहीं पा रही थी, न व्यंग बाण ही भेद पा रहे थे। नासा का तो वो ही जाने, ये सिद्धांत उसने अपने जीवन में उतार कर सत्यापित कर दिखाया है। रंजनी पुनः निर्विकार भाव से बोली, क्या मतलब? अश्विन सा बड़ा वैज्ञानिक ब्रह्मांड और अंतरिक्ष की गुत्थियों को कुशलता से हल करने वाला भीतर निहित संवेदनाओं की गुत्थियों को सुलझाने में सर्वथा निष्फल रहा था। इतने मासूम तो तुम नहीं होगे अश्विन, ऐसा मेरा मानना है। क्या तुम ये नहीं जानते कि हमारी शादी के समय सुनंदा ने नासा के प्रपोजल को अकस्मात कैसे स्वीकार कर लिया, जिसे वो साल भर से नकारती आ रही थी? वो पिछले दस सालों में एक बार भी अपनी बहन और सबसे प्रिय सहेली यानी मुझसे मिलने नहीं आई, जबकि हर बार वो एमिरेट्स की फ़्लाइट ही लेती थी और दुबई हॉल्ट करके ही ताऊजी के पास जाती थी। तुम्हारे मन में ये सवाल कभी नहीं कौंधा? रंजनी ने एक तिरछी नज़र अश्विन पर डाली। अश्विन के संज्ञान उसकी उपलब्धियों की खुली किताब न थे जिन्हें वो पढ़ लेती। बहुरूपियों से अटे संसार में पुरुष बड़ा कलाकार है, कोई मर्म ना पाए ऐसा कठोर मुखौटा धारण किए रहता है। अच्छा, ऐसा हुआ क्या? पर ऐसा सब क्यों किया सुनंदा ने? अश्विन के स्वर की तलखी सहसा द्रवित हो चली थी। रंजनी के अबूझ रहस्यों को शब्द रूप में बूझना सरल न था। अश्विन ने नर्म दृष्टि से रंजनी को ताका। रंजनी तब तक अपनी सीट को पीछे की ओर तिरछा ढकेल कर आंख मूंद रही थी। अश्विन भरमाया था कि रंजनी के पास इसका उत्तर कदाचित ही हो। न उसे उत्तर की प्रतीक्षा थी, न ही आकांक्षा। तथापि कुछ था मधुर मनोहर, जो था तो अकथ अश्रुत। पर उसकी टंकार उनके हृदय में समान आंदोलन की आवृत्ति करती थी। मधुरिम मध्यम ध्वनियाँ भी सदैव कर्णप्रिय नहीं हुआ करती।
खगोलीय पिंडों की स्थितीय गणना के लिए इसरो ने अश्विन को नियुक्त किया था। इसी परियोजना पर सुनंदा और रंजनी दोनों बहनें पहले से ही बुनियादी खोज कर एक भौतिकीय संरचना तैयार कर चुकी थीं। सुनंदा खगोल शास्त्र और अंतरिक्ष विज्ञान की प्रकांड विदुषी मानी जाती थी और रंजनी एक समुन्नत शोधार्थी थी। अश्विन पर सुनंदा की विद्वता, नवीन परिकल्पना शक्ति और उत्कट जुनून का गहरा प्रभाव पड़ा था। असीम अमूर्त संभावनाओं को मूर्त रूपरेखा प्रदान करने की योग्यता में सुनंदा की कोई सानी नहीं थी। अश्विन सुनंदा की बहुत कद्र करता, फिर भी वे दोनों किसी न किसी विषय पर शास्त्रार्थ में उलझ ही जाते थे। सुनंदा दृढ़ विचारों वाली लड़की थी। रंजनी ज्ञानी होते हुए भी वाद विवाद से कतराती थी। सुनंदा से भिन्न विचार स्वभाव होने पर भी वो कभी टकराव की अवस्था में न जाती थी, न ही बात बात पर अड़ती थी। अश्विन और सुनंदा को बहस करते छोड़कर वो कैंटीन में जा बैठती थी। झक मारकर अश्विन सुनंदा के आगे हाथ जोड़ता और कैंटीन का रुख करता था। रंजनी सदैव आवेश त्याग, शांत रहकर समस्या हल करने के लिए समझाती। सीधी सादी सरल समझदार रंजनी उसे भाने लगी थी। अब उसका समय रंजनी के आसपास अधिक कटता था। सौर मंडलीय पिंडों के फ़िबोनाची प्रभाव पर तीनों मिलकर अध्ययन कर रहे थे। इसी बीच सुनंदा ने इस अनुसंधान को पूरा करने के लिए नासा के अतुल्य प्रस्ताव को ठुकरा दिया था। सुनंदा के व्यवहार में एक परिवर्तन कहें या कि परिपक्वता, जो भी था वो आ गया था। वो अश्विन से प्रतिवाद भी कम करती थी। तनावयुक्त स्थिति की पूरी संभावना होते हुए भी वो ऐसी शांत रहती जैसे गड्ढे में ठहरा हुआ ज्वार का पानी। अश्विन के समक्ष रेशमी डोरों की उपस्थिति को वो महसूस करती। उसके व्यक्तित्व की तहें और उर की परतें उसके विवेक अनुसार अनावृत न हुईं। अश्विन सुनंदा में बदलाव को लक्ष्य करके भी प्रभाव शून्य रहता। सुनंदा, ये तुम्हारे चेहरे पर मुहासे निकल आए हैं क्या? कुछ इलाज कराओ। एक बार गौर से देखते पकड़े जाने पर उसके मुंह से यकायक निकल गया था। स्वयं पर क्रुद्ध हुआ सुनंदा जाने क्या सोचती होगी। इस तरह निजी सवाल की अपेक्षा न की होगी उसने। झेप से भर रक्षार्थ दाएं बाएं ताकने लगा। इनका इलाज प्रेम है, डॉक्टर ने बताया है। आशा के विपरीत सुनंदा ने ठिठोली की। प्रत्युत्तर ने शब्दों की असफल तलाश की। निस्तेज मुस्कुराहट से समयानुकूल सहस्रों प्रश्नों के सम्मान की रक्षा में अश्विन सफल रहा था। और तुमने क्या प्रेम न करने की कसम खा रखी है?
रंजनी के इस विनोद ने भले ही अश्विन की ग्लानि को ऋणात्मकता दी, पर सुनंदा का चेहरा दृढ़ हो गया। कुछ देर कठोर मुद्रा में अपने काम में तल्लीन रहकर फिर लैब से निकल गई। रंजनी और अश्विन अनजाने ही अपराध बोध में साझेदारी निभा बैठे थे। जैसे जैसे वे अंडकटा पिंडों के क्रमिक घूर्णन सिद्धांतों के प्रभाव पर काम करते रहे, फ़िबोनाची संख्या के क्रमिक अनुपात में ही अश्विन और सुनंदा के मध्य संवादों की दूरी बढ़ती रही। कभी लगता था कि अश्विन के पांडित्य और महारत के आगे सुनंदा ने हथियार डाल दिए हैं। रंजनी से अश्विन की शादी की बात घर में सुनंदा ने ही की। उनकी शादी से पहले ही उसे नासा ज्वाइन करने जाना पड़ा था। रंजनी इतनी विनीत विनम्र न थी जितनी पहले हुआ करती थी। ये अश्विन को विवाह उपरांत ही मालूम हुआ। रंजनी ने शादी की पहली रात ही माँ गंगा के समान अश्विन से वचन भरवा लिया कि जीवन में एक वर मांगेगी और अश्विन उसे बिना कारण पूछे पूरा करेगा। उस रात अश्विन ने बहुत से वादे किए थे रंजनी से कि वो कभी उसका दिल नहीं दुखाएगा, कभी उससे अपशब्द नहीं कहेगा, कभी उसके अधिकारों को अपने से कम नहीं समझेगा, उस पर कभी शारीरिक या मानसिक हिंसा न करेगा, आदि आदि। जहाँ स्वेच्छा से दिए गए वचनों पर उसे अभिमान था, वहीं मांगे गए वर से आतंक था। उसे राजा शांतनु की असहायता समय समय पर स्मरण हो आती थी। समय गुजरता गया। पिछले दस सालों में वो काफ़ी आश्वस्त हो गया कि रंजनी कदाचित इस वचन को भुला भी बैठी हो। शादी के बाद अश्विन को अबू धाबी के स्पेस सेंटर से बुलावा आया, जहां उसे उपग्रहों के लॉन्च के सेटअप के लिए अस्थायी रूप से नियुक्त किया गया था। ये देश संयुक्त अरब अमीरात, शहर अबू धाबी और जगह उसे इतनी पसंद आई कि उसने स्थायी प्रस्ताव को मंजूर कर लिया। रंजनी तब बहुत भड़की थी अश्विन पर। अश्विन को जरा भी अंदाज़ा न था कि उसके साथ घूमती फिरती, हंसती खेलती, बोलती बतियाती रंजनी इसरो के अपने कैरियर, अपने रुतबे से इतना लगाव रखती होगी। आठ लेन के महामार्ग पर दौड़ती कार के शीशे पर कार की दुगनी गति से मकान, मस्जिद, मॉल उल्टी दिशा में भाग रहे थे। उन्हीं के साथ रेस लगा रही थी रंजनी की बाल स्मृतियाँ। पिता के उह लोग बस जाने के बाद बेसहारा हुई माँ को ताऊजी ने अपने घर में आश्रय दिया। सुरतकल छोड़कर माँ छह बरस की रंजनी के साथ ताऊजी के घर आ गई थी। ताई जी तो सुनंदा को जन्म देते ही सिधार गई थी। जिस छोटे भाई को विजातीय लड़की से शादी करने पर उन्होंने घर से निकाल दिया था, उसकी विधवा को घर में पनाह दी और रिश्तों की मर्यादा पर तनिक भी आँच नहीं आने दी। अगर आदमी जुबान का सच्चा और लंगोट का पक्का हो तो किसी भी परीक्षा से निकल सकता है। ताऊ जी की ये कहावत उनके आचरण से ही पुख्ता थी।
माँ हमेशा सिर पर पल्लू रखकर ताऊ जी से वीर जी कह के ही बात किया करती थीं और छोटी बहन का सा प्रेम पाकर निहाल रहती। रंजनी को छः महीने बड़ी बहन सुनंदा में अनन्य सखी मिल गई थी। एक तेज हॉर्न बजा और रंजनी की आंखें खुल गईं। किसी ने बिना इंडिकेटर दिए लेन बदली तो पीछे की गाड़ी ने उसे हॉर्न बजाकर अपनी नाराज़गी जाहिर की। रंजनी ने कड़क एफएम चला दिया और पुनः हेडरेस्ट पर सिर रखकर आंखें बंद कर लीं। अश्विन समझ गया था कि रंजनी की ये विशेष क्रिया कतिपय क्षोभयुक्त भाववाचक संज्ञाओं की द्योतक हैं। उसने चुपचाप ड्राइव करते रहने में ही भलाई समझी। सुनंदा इस बार भी एयरपोर्ट के पास स्थित होटल में छः सात घंटे बिताकर बेंगलोर की फ़्लाइट लेना चाहती थी, लेकिन रंजनी ने उसे कसम देकर डेढ़ दिन का हॉल्ट लेने पर मजबूर किया था। डेढ़ घंटे का सफ़र बीत गया और सुनंदा पहले ही से कस्टम इत्यादि की सारी औपचारिकताएं पूरी कर बाहर खड़ी थी। सुनंदा द्वारा तय की गई दूरी के अनुसार बहुत संभावना थी कि वो रंजनी का इंतज़ार किए बिना एमिरेट्स एयरलाइंस द्वारा दिए गए होटल में चेक इन कर ले। एमिरेट्स की कार उसके लिए एक फ़ोन पर आ सकती थी। आज अपने ही सारे सिद्धांतों को तोड़कर वो अपना सूटकेस लिए वॉले पार्किंग में खड़ी थी। रंजनी सुनंदा से लिपट गई। व्यवधानों को परे ढकेल रंजनी के आंसुओं में सुनंदा ने स्वयं को धुला धुला महसूस किया। अश्विन ने गाड़ी को वॉले शॉफर के हवाले किया और सुनंदा के कंधे पर हाथ रखा। सुनंदा ने अपनी उंगलियों से अश्विन को छुआ और भाव विभोर स्मित बिखेर दी। रंजनी का विभल आनंद मुस्कान से गहरा गया। तेरह घंटे का लंबा सफ़र, कार की पिछली सीट पर सुनंदा रंजनी के कंधे पर सिर रखकर सुप्तावस्था में रही, पर रंजनी का बचपन जागृतावस्था में अगली सीट पर जा बैठा। जिस घर पर सुनंदा का एकाधिकार हुआ करता था, उस घर को, अपने कमरे को, अपने खिलौनों को, सबको उसने रंजनी के साथ बांटा। महात्माओं ने दान का जितना सुख बताया, सारा वो अपने कर्मों में एकत्र कर लेती। गणित की परीक्षा में अपने आगे बैठी रंजनी के पास पेंसिल नदारत देखी तो तुरंत अपनी पेंसिल तोड़कर आधी उसे दे दी। रंजनी की किताब खो जाती तो वो अपनी आधी फाड़कर उसे दे देती और अदल बदल कर पढ़ाई हो जाती। अपने कपड़े, गहने, बस्ते, जूते सब कुछ साझा करके ही तो प्रफुल्लित रहती थी सुनंदा। इसरो में नौकरी का आवेदन स्वयं भरा तो रंजनी को भी साथ ही भरवा दिया। सुनंदा रंजनी को छोटी बहन सा स्नेह देती थी, रंजनी भी चांद छिड़कती थी, एक दूसरे की पूरक थी वे। रास्ते में खाना खाने के लिए सुनंदा सुनंदा ने मुश्किल से आंखें खोली, परंतु घर पहुंचते पहुंचते वो स्फूर्त अनुभव कर रही थी। बचपन में भी वो ऐसे ही रंजनी के कंधे पर सिर रखकर अपनी थकान मिटाया करती थी। स्नेह का कोष सदा रंजनी पर रिक्त किया करती, मन का कभी नहीं।
सुनंदा, ताऊ जी के चले जाने के बाद भी तुम पहले जैसे ही बेंगलोर जाती हो, कोई खास वजह? रंजनी आज कोई राज राज ना रहने देना चाहती थी। पापा चले गए लेकिन चाची तो हैं, मैंने तो उनमें माँ को ही देखा है। सुनंदा की पलकों की कोरें गीली हो गईं। मगर मेरी याद कभी नहीं आई तुम्हें? रंजनी ने उलाहना दी। याद उन्हें किया जाता है जो मन से दूर हों, समझी? सुनंदा ने एक चपत लगाई रंजनी को। तो तुमने मुझे जीवन और मन सबसे ही दूर कर दिया था, रंजनी ने धीमे से उचारा। तुझे याद है रंजू, पापा मुझे घोंघा कहते थे, घोंघा जो सर्पिकल शंख में रहता है। अचानक जैसे कुछ याद आया सुनंदा को। तुम अपने खोल में जो छिपी रहती थी ना, ना किसी से बात करती थी ना किसी से मिलती थी, तपाक से बोली रंजनी। घोंघे के खोल की नलकी का व्यास भी फ़िबोनाची नियम के अनुसार आरंभिक स्थिति से बाहर की ओर बढ़ता है और अपना आकार बढ़ाता हुआ घोंघा शंख की बड़ी होती नलियों से बाहर आ जाता है। कितना भी श्रम कर ले, कहलाता वो फिर भी घोंघा ही है। सुनंदा खिसियानी हंसी हंसी। ऐसा नहीं है सुनंदा, शंख उसका सुरक्षा कवच है जो उसके विसर्जित पदार्थ से बढ़ता जाता है। तुम आज नासा में हो, जहां पहुंचना अच्छे अच्छे वैज्ञानिकों का सपना होता है। अपने शेल से बाहर निकलकर दुनिया पर राज कर रही हो। रंजनी ने ढांढस बधाया। हम्म, ठीक कहती है तू रंजू। अपने ही शब्दों से असहमत सुनंदा शून्य में खो गई। रंजनी को एहसास हुआ कि कितना कुछ खोया है सुनंदा ने। ये कामयाबी का आवरण भ्रमित कर दूरी बढ़ाने की ढाल है। तुम अब घर बसा लो सुनंदा, बहुत हुआ एकाकी जीवन। रंजनी सुनंदा का हाथ पकड़कर उसे बेडरूम में ले आई थी। मेरे नसीब में ये सुख नहीं है पगली। मैगजीन के पन्ने उलटते पलटते सुनंदा बोली। ऐसा क्यों कहती हो सुनंदा, आज भी कितने ही मिल जाएंगे। रंजनी की आंखें नम थीं। हा हा, एक को चाहा था वो तो मिला नहीं। मैगजीन एक तरफ सरका दी सुनंदा ने। तुम बेहद खूबसूरत और योग्य हो, अब भी सैकड़ों दीवाने होंगे तुम्हारे। रंजनी ने दाईं आंख दबाई। और सैकड़ों मिल भी जाएं तो क्या रंजू, वो तो नहीं। कहते कहते उसकी जिह्वा जैसे काठ की हो गई। मिल जाएगा वो भी, रंजनी ने अनकहा सुना और बिन कहे ही कह दिया। तुझे क्या पता कि कितनी रातें उस चितचोर के सुखद स्पर्श की कल्पना में बीती। काश एक बार वो निर्मोही भी स्वप्न में ही सही स्पर्श कर लेता। सुनंदा का रोम रोम ये कह रहा था, केवल एक उसकी जुबान इसे झुठला रही थी। उसने मन साझा ना तब किया था ना अब। रंजनी ने ना उसका नाम पूछा और ना ही सुनंदा ने बताया ही।
उसका दुर्भाग्य ही रहा होगा जो विशुद्ध प्रेम उसे स्पर्श न कर सका, रंजनी ने प्रकट में कहा। धत पगली, वो बहुत भाग्यशाली है, उसे बहुत प्यारी जीवन संगनी मिली है। सुनंदा ने अपार स्नेह भरकर रंजनी को देखा। तुमसे प्यारी नहीं हो सकती, रंजनी सस्नेह बोली। तू तो पगला गई है, चल सो जा, रात बहुत हो गई। सुनंदा ने इस चैप्टर को क्लोज करने का इरादा किया। क्या बातचीत चल रही है बहनों में? अश्विन अंदर आते ही वार्ता में शामिल हुआ। ये तुम्हारी पत्नी रंजनी कुछ बौरा गई है, कुछ भी बक रही है, मेरी थकान का नशा इसे हुआ लगता है। खैर ये छोड़ो और बताओ, तुम्हारे फ़िबोनाची प्रेम का क्या हुआ, कहाँ तक पहुँची रिसर्च? सुनंदा को चैन मिला कि अब विषय आसानी से बदल जाएगा। अब तो फ़िबोनाची का केंद्र है ये श्रीमती जी और इनके आदेश की पूर्ति। उसी की लहर में पिछले दो संख्याओं को जोड़कर आगे बढ़ रहा हूँ। अश्विन ने हाथ जोड़े तो सुनंदा की याद में इसरो के हाथ जोड़े अश्विन की छवि तैर गई। अंदर का सैलाब सारे बांध तोड़ बैठा और आंखें छलछला आईं। अश्विन भौचक रह गया और सुनंदा को संभालने लगा। अश्विन, तुमने मुझे एक वचन दिया था कि मैं एक वर मांगूंगी और तुम बिना कारण पूछे मेरी इच्छा की पूर्ति करोगे। बिल्कुल, ये जिन अपने आका के हर हुक्म की तामील करेगा। अश्विन ने सलामी ठोंकी। नहीं, हुक्म नहीं, वर जो दिया था उसका दान चाहिए। रंजनी का प्रेम विस्तार की यात्रा तय कर अपने सौरमंडल से निकल आज दूसरे तारक मंडल में पहुंच गया था, जहां उसे सुनंदा खुली किताब की तरह दिख रही थी। बोलो देवी जी, क्या चाहिए, कैसा वर दूं? भौचक अश्विन बोला। तुम सुनंदा के हो जाओ, उसकी झोली प्रेम से भर दो, उसके मन का सपना उसकी पलकों पर सजा दो, शपथ लो कि ये एक वर मुझे दोगे। फ़िबोनाची पर दो खोज करने वालों को हतप्रभ छोड़कर फ़िबोनाची प्रेम को विस्तीर्ण करती रंजनी कमरे से बाहर चली गई। अभी आप सुन रहे थे डॉक्टर आरती लोकेश की लिखी हुई एक प्यारी सी कहानी फ़िबोनाची प्रेम। आशा करती हूँ कहानी आपको भी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरा प्रस्तुतिकरण ठीक लगता हो और साथ ही मेरे चैनल की कहानियाँ पसंद आती हों तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। इसी तरह सुंदर कहानियाँ मैं आपको सुनाती रहूँगी। फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो, सुंदर हो।